हमें अक्सर गालियां देने पर डाट लगाई जाती हैं, पर आजकल ये बोलचाल का हिस्सा बन गई हैं, अगर मैं बिना किसी गलत नियत के गलत चब बोल भी दूँ, तो इसमें क्या बड़ी बात है? देखिए, ऐसा हुआ, एक अच्छी कैतलिक लड़की शादी करके ससुराल गई, तीन दिनों के बाद उसने अपनी मा को फोन के और बोली, मा, मैं इस लड़के के साथ नहीं रह सकती, वो हमेशा चार अक्षर के शब्द बोलता रहता है, तब मा ने पूछा, वो कौन से चार प्रक्षर वाले शब्द बोल रहा है, उसने का, वो कहता रहता है, तो शब्दों का इस्तेमाल करने में क्या गलत है? मूल रूप से, जैसे आप गाली कह रहे हैं, वो काफी हब तक, हमारे पास हमारी खुद की भी गालिया हैं, जो हमारी भाशाओं में काफी सामान्य हैं, और कुछ अशलील हैं, कुछ किसी खास इरादे का इशारा करती हैं, कुछ हमारे परिवारों के बारे में बात करती हैं और कुछ बस एक दूसरे का मज़ाग उडाती हुई है पर ज्यादा तर अंग्रेजी भाषा की जिन गालियों का आप आज प्रयोग करते हैं वो मूल रूप से अमेरिकी हैं वो या तो टॉयलेट या बेडरूम के बारे में है मुझे आपको ये बताना चाहिए ये कई साल पुरानी बात है कोई एक आस्ट्रेलिया से एक महमान आये थे मैं करीब 40 साल पहले की बात कर रहा हूँ आस्ट्रेलिया से एक महमान आये और मुझे उन्हें मैसूर दिखाना था आपको पता है मैसूर एक परेटन्स थल है आप बैंगलोर से हैं वो एक परेटन्स थल है, देखने के लिए कई जगा है, इसलिए मैं उन्हें अपनी मोटर साइकल पर ले गया जब मैं तेज चलाओं, तो मुझे सुनाई देता, शिट मैंने सोचा क्या है, अगर मैं ब्रेक लगाओं तो, शिट उन्हें कुछ सुन्दर देखता, शिट अगर खाना बहुत मसालेदार हो, ओ शिट मैं सोच रहा था, ये आदमी पूरे दिन, शिट का मंत्र की तरह जाप क्यों कर रहा है मुझे लगा, शायद कब्ज हो, उसे दूर करना चाहता हो क्योंकि जो सुबा का काम है, आप उसे लगातार पूरे दिन क्यों कर रहे है फिर मैंने देखा, जब वो गुस्सा होते हैं, शिट और तब वो थोड़े शान्त हो गए ओ, फिर मैंने सोचा, ओ, ये उनके लिए काम कर रहा है तो मुझे इसे डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए क्योंकि मैं किसी भी ऐसी चीज़ को डिस्टर्ब करने में विश्वास नहीं रखता जो किसी के लिए कारगर हो अगर ये काम कर रहा है, तो इसे छोड़ दिया जाए तो मैंने उस बारे में ध्यान से सोचा देखे, हमने ध्वनियों के उच्चारण के पूरे विज्ञान को एक शक्तशाली तरीके से समझा है यानि इससे आपकी चेतना और शरीर पर क्या असर हो सकता है या आपकी उर्जा को कैसे बढ़ा सकता है, इसके कई-कई पहलू है और फिर हम कहते हैं शिव जरूरी तैयारी के साथ अगर मैं आपसे ये एक ध्वनी बोलने के लिए कहूँ आपको किसी भी भागवान या किसी भी चीज़ पर विश्वास करने की जरूरत नहीं है बस इस एक ध्वनी से आपके होश उड़ जाएंगे मैं आपको ये दिखा सकता हूँ तब मैंने सोचा हम इस पर वैग्यानिक रूप से पहुँचे वो किसी तरह से ये समझ गए शिफ शब्द में भी केवल शी ही शक्तिशाली हिस्सा है वो उसे काबू में करने के लिए है ताकि लोगों में ज्यादा धमाका ना हो जाए ताकि एक बैलन्स बना रहा है का एर वो के बजाए उन्होंने टग लगा दिया मैंने सोचा कि ठीक है ये काम कर रहा है तो क्यों क्योंकि आम तोर पर जब वो बहुत बार वो शब्द कहते रहते हैं तो टर नहीं आता वो कहते हैं शिक और मैं भी जब शिव कहता हूँ तो वो बहुत छोटा होता है बस सिर्फ शी होता है तो मैंने सोचा ठीक है क्या फर्क पड़ता है फिर तुरंती कुछ लोगों को ये बात बुरी लगी सद्गुरू आप कह रहे हैं कि शिव और शिट एक ही है सबसे उचा और सबसे नीचा मैंने का देखिए ये उच नीच सब आपका बनाय गया है पर जहां तक आपके दिमाग का सवाल है अगर उसमें शब्द अलफाबेटिकल तरीके से स्टोर्ड हों तो शिव और शिट आसपास होंगे आप शिव को यहां और शिट को वहां नहीं स्टोर कर सकते आपके पास ऐसी क्षमता नहीं है मुझे नहीं पता कि यह आपके दिमाग में कैसे दर्ज है अगर अलफाबेटिकल तरीका हो तो यह एक दूसरे के ठीक बगल में होंगे तो आप उन्हें अलग नहीं कर सकते तो सवाल यह नहीं है कि क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या सही है, क्या गलत है सवाल यह है कि क्या यह हर जगा काम करेगा अगर आप हर जगा शिट करते रहेंगे तो क्या यह आपके लिए काम करेगा सवाल यह है तो युवा लोगों के बीच यह ठीक है आप हर जगा शिट शिट कहते रहते हैं पर अब अमेरिका में ऐसा हो गया है कि शीर्ष पदों पर बैठे अफसर भी, ऐसे ही शब्द बोल रहे हैं। अंतर राष्ट्री समुदाय में, जब वो ऐसे शब्द बोलते हैं, तो कई तरह से बाक्चीत खत्म हो जाती है, ठीक है? किसी और वज़े से नहीं। सिर्फ इसलिए कि लोग, अगर आप देखें, तो कुछ अमेरिकी फिल्में, सीरियल और स्टैंड़ अप कॉमेडियन, वो एक शब्द के साथ पूरा वाक्य बना रहे हैं। हां? पूरा वाक्य, सिर्फ एक शब्द होता है, जिसे कई अलग-अलग तरीकों से दोहराया जाता है, और वो उसे महान चीज मानते हैं। मैं कहा रहा हूँ, एक जटल भाषा को विक्सित करने में इतना समय लगा, मानव मन के लिए हजारों साल लग गए। भाषा उन सबसे जटल चीजों में से एक है, जो इंसानी सब्दिता ने इस दुनिया में विक्सित की है। भाषा कोई छोटी चीज नहीं है, वैसे भारत में हमारे पास तेरा सौ भाषाएं हैं, कितनी प्रतिभा रही होगी, कि यहां आप मराठी बोल रहे हैं, कोई तलगू बोल रहे हैं, कोई कन्नड बोल रहे हैं, कोई कोंकनी बोल रहे हैं, और हजारों सालों तक यूं तो पास पास रहते थे पर आपने अपने साहित्य को बनाए रखा उन्होंने अपने साहित्य को बनाए रखा इस तरह उन्होंने मैनेज किया भाशा को विक्सित करने के लिए एक तरह की प्रतिभा जरूरी है अब एक भाशा जिसमें सैक्डों और हजारों शब्द थे आप उसे एक शब्द में बदल देना चाहते हैं और आपको लगता है कि आप आगे बढ़ रहे हैं, मुझे दुख है.